Dear students, good morning. Saint Columbus School की इस ऑनलाइन क्लास में आप सभी छात्रों का एक बार फिर से स्वागत है। मैं राम सर संस्कृत सब्जेक्ट के साथ क्लास सिक्स के लिए ये नेक्स्ट वीडियो फोर्थ चैप्टर यानी चतुर्थ पाठ श्रमेव जयते, परिश्रम की ही जय होती है। इसके पहले वीडियो में, पिछली वीडियो में हमने रीडिंग किया था। आइए अब इसका अर्थ देख लेते हैं। एकस्मिन् ग्रामे एकः बालकः वसति स्म। एकस्मिन् माने एक, एक गांव में एक बालक रहता था, एक लड़का रहता था। तस्य नाम सत्यव्रतः आसीत्, उसका नाम सत्यव्रत था। सः बालकः हृष्टः पुष्टः स्वस्थः च आसीत्। वह बालक हृष्ट पुष्ट और तंदुरुस्त था। सः प्रतिदिनं विद्यालयं गच्छति स्म। वह रोज विद्यालय जाता था। किंतु तस्य रुचिः पठन पाठने न रमति। लेकिन उसका मन जो है पढ़ने लिखने में नहीं लगता था। अस्मात् कारणात् तस्मै गुरवः, इसके कारण से उसके गुरु माता पितरौ, माता और पिता कुप्यन्ति स्म, क्रोधित थे। तस्य पिता तस्य अज्ञानात् परम चिंतितः आसीत्। उसके पिता जो है उसकी अज्ञानता से बहुत चिंतित थे। सह वारं वारम अबोधयत, वह बार बार कई बार जो है बताते थे। परम तस्य मनः लेश मात्रम अपि प्रेरितम न अभवत्। लेकिन उसका मन जो है क्षण मात्र के लिए भी प्रेरित नहीं हुआ। एकदा सत्यव्रतः विद्यालयं गच्छति स्म। एक बार सत्यव्रत जो है विद्यालय जा रहा था। सह मार्गे एकस्मिन् गृहस्य द्वारे श्याम पट्टम अपश्यत्। वह रास्ते में एक घर के दरवाजे पर श्याम पट देखा, ब्लैक बोर्ड देखा। तस्-, तत्र लिखितम आसीत्, वहाँ लिखा था ज्योतिष कार्यालय, ज्योतिष कार्यालय लिखा था इस प्रकार। सत्यव्रतः अपठत, सत्यव्रत जो है पढ़ा। अचिंतयद और विचार किया। अहम अपि दैवज्ञेन पृच्छामि, मैं भी इन देवता से पूछता हूँ, यत मम भाग्ये विद्या अस्ति वा न, कि मेरे भाग्य में विद्या है अथवा नहीं। दैवज्ञः स्वकक्षे तिष्ठति स्म। जो दैवज्ञ थे, जो महर्षि थे, जो ऋषि थे, वो अपने कक्ष में, अपने कमरे में बैठे थे। सः तस्य पार्श्वे स्वदक्षिणां हस्तं दत्त्वा अपृच्छत्। वह उनके पास में अपना दाहिना हाथ दे करके पूछा, मम भाग्ये विद्या अस्ति वा न, मेरे भाग्य में विद्या है अथवा नहीं। अहं विद्यालयं गच्छामि किंतु मम मनः पठन पाठने न रमति। मैं विद्यालयं जाता हूँ लेकिन मेरा मन जो है पढ़ने में नहीं लगता। अथम ज्ञातुम इच्छामि, अयम गातुम, अयम ज्ञातुम इच्छामि, यह जानना चाहता हूँ, यत् अग्रे पठितुम शक्नोमि न वा, आगे मैं पढ़ सकता हूँ अथवा नहीं। दैवज्ञः नेत्राभ्याम हस्तम तम हस्तम अपश्यत। दैवज्ञ दोनों नेत्रों से उसके हाथ को देखा, अवदत और बोला, तव पार्श्वे विद्यायाः रेखा नास्ति, तुम्हारे पास तो विद्या की रेखा ही नहीं है। सत्यव्रतः अपृच्छत, कुत्र भवति विद्यायाः रेखा, कुत्र भवति विद्यायाः रेखा। सत्यव्रत पूछा, कहाँ होती है विद्या की रेखा? दैवज्ञः एव कलमेन तस्य हस्ते रेखाम अंकितम अकरोत्। दैवज्ञ ही, दैवज्ञ अर्थात उस ऋषि ने कलम से ही उसके हाथ में रेखा खींच करके खींच दिया। अवदत चा और बोला, अनया रेखया बालः विद्यां प्राप्नोति। ठीक है, ये रेखा जो है, इसी रेखा के द्वारा बच्चों में विद्या प्राप्त होती है। सह चिंतामग्नः, वह चिंतित होकर के गृहम आगत्य, घर आकर के एकाम छुरिकाम गृहीत्वा, एक जो है चाकू लेकर के स्वहस्ते विद्या रेखा रेखाम निर्मातुम शीघ्रम एव आरभत, अपने हाथ में जो है विद्या की रेखा खींचना तुरंत ही चालू किया, खींचने लगा। हस्तः रक्त प्लावितः अभवन, हाथ जो है खून से लथपथ हुआ, किंतु सह प्रयत्नम न अत्यजत, लेकिन वह जो है प्रयास नहीं छोड़ा। सह निश्चयम अकरोत्, वह निश्चय किया, यत् मम पार्श्वे विद्या रेखा नास्ति, कि मेरे पास में विद्या रेखा नहीं है, तर्हि अहं स्वपरिश्रमेण रेखा निर्मास्यामि, तो मैं अपने परिश्रम से ही विद्या रेखा का निर्माण करूंगा। अकस्मात् तस्य मनसि नूतनः विचारः अजायत, अचानक उसके मन में जो है एक नया विचार आया। यत् विद्यां तु परिश्रमेण भवति, कि विद्या तो परिश्रम से होती है। हस्तकर्तनेन विद्यायाः किं प्रयोजनं भविष्यति, हाथ काटने से विद्या का क्या प्रयोजन होगा। कठिन परिश्रमेण विद्यां प्राप्स्यामि, कठिन परिश्रम के द्वारा मैं विद्या प्राप्त करता हूँ। सकल कार्यं त्यक्त्वा अहर्निशं पठति स्म, सारे काम धाम छोड़ करके रात और दिन पढ़ने लगा। बहूनि दिनानि व्यतीतानि, बहुत दिन बीत गए, किंतु तस्य पठन पाठन क्रमः भंग न अभवत्। बहुत दिन बीत गए लेकिन उसका पठन पाठन का भंग नहीं हुआ। स्वपरिश्रमेन स्व स्वपरिश्रम बलेन सह बालकः महान पंडितः अभवत्। अपने परिश्रम के बल से वह बालक महान विद्वान हुआ। अतः परिश्रमेण एव सिद्ध्यन्ति कार्याणि, इसलिए परिश्रम से ही कार्यों की सिद्धि होती है। इति। Thank you.